मैंने फरवरी महिने में Sieze Fire Violation के गधारइन बहुत जानकरी मांगी थी, जिसमें मैंने LAC, LOC पे होने वाले Cross Firing, Sieze Fire Violation के बारे में भी जानकरी मांगी थी, उसमें कितने security forces ने अपनी जानगवाई, कितने civilians उसमें injure होए, कि उनमें से कितनों की जान गई है, उनके लिए government ने क्या कुछ compensation दिया है ऐसे सारी जानकारी मैंने मंगाई थी जो आकड़े मुझे लगबग 6 महने बाद मिले है वो काफी ही confusing करने वाले भी है और अलग-अलग आकड़े मुझे दिये गए है जैसे मुझे जो 20 अपरिल को जो reply दिया गया था defense ministry की तरफ से उसमें कहा गया है कि पिछले लगबग 16-17 सालों में 11,900 ceasefire violation हुए है और वही जो अभी मुझे जो ministry of home office की तरफ से जो reply दिया गया है उसमें उन्होंने कहा है कि लगबग 14,411 ceasefire violation हुए है और यह आकड़े स्रीफ 2010 से लेके 2021 तक के है यानि कि 2004 के पहले के आकड़े भी नहीं है तो इसका मतलब है कि कहीं न कहीं defense ministry और home ministry के आकड़ों में जो हैं वो तफावत है वो आकड़े अलग-अलग है इसमें मैं ये भी notice कराना चाहता हूँ कि लगबग हमारे 664 security forces ने पिछले 11 सालों में इन cross fire violations seize fire violations में अपनी जान गवाई है उसमें civilians भी है लगबग 708 civilians में अपनी जान गवाई है इन जो उनकी जो संख्या है वो भी लगबग 1500 से 200 के करीब है और जो total number of incident जो है 2010 से लेके 2021 तक वो 14,411 है मुझे आज भी याद है 2014-15 में हमारे पंतपरदान रेंदर जी मोधी ने कहा था कि पाकिस्तान को उनकी भाषा में जवाब दिया जाएगा हाला कि हमने उन पे surgical strike, air strike करके जवाब दिया है लेकिन अभी ये बहुत high time है कि पाकिस्तान को अब ये समय आ गया है कि उनकी भाषा में जवाब देना चाहिए क्योंकि हमारे जो जवान जो है जो border की सुरक्षा कर रहे है जो अमरे देश की रक्षा कर रहे है वो ये crossfire और ceasefire violation में अपनी जान गवा रहे है तो मुझे लगता है कि कही न कही defense ministry और home ministry को इस पर collective action लेना पड़ेगा और पाकिस्तान में उनकी भाषा में जवाब देना पड़ेगा जब तक हम उनको उनकी भाषा में जवाब देना नहीं सिखेंगे तब तक हमारे जवान border पे युही अपनी जान गवाते रहेंगे हमारे देश में तो मुझे लगता है कि अभी इसका मोदी जी ने संग्यान लेना चाहिए और पाकिस्तान को उनकी भाषा में जवाब देना चाहिए वहाँ पे कोई प्रेम पत्र नहीं भेजना चाहिए कोई विजिट नहीं करनी चाहिए सी दा एक्शन का टाइम आ चुका है यह हाई टाइम है और मैं मोदी जी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि जैसा आपने प्राइमिस्टर बनने के बाद कहा था कि पाकिस्तान को उनकी भाषा में जवाब देना चाहिए तो अब यह समय आ चुका है कि पाकिस्तान को उनकी भाशन में जौब देना पड़ेगा